Hello friends, welcome to my channel. आज हम Nayara Cut kurti की कटिंग करेंगे। तो ये मेरा fabric है। तो देखिए पहले हम ऊपर की चोली की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से इसे डबल फोल्ड किया है। ये देखिए पहले इस तरीके से फोल्ड करके फिर इसके बाद दोबारा फोल्ड किया है। इसकी लंबाई हमने रखी है पंद्रह, उसमें एक इंच मिलाएंगे यानी सोलह इंच इसकी लंबाई ली है। अब देखिए हम शोल्डर लेंगे। शोल्डर हमारा है सात इंच और आर्म होल की लंबाई भी हमारी है सात इंच। इस तरीके से हम एक बॉक्स बना लेंगे। अब हम लेंगे चेस्ट। चेस्ट चालीस है, उसका चौथा भाग होता है दस और दो इंच हम मार्जिन का लेंगे। कमर हमारी छत्तीस है, उसका चौथा भाग होता है नौ और दो इंच हम मार्जिन का ले लेंगे और स्केल से उसे इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए अब इस तरीके से यहाँ से हम आर्म होल का शेप देंगे और एक और आर्म होल का शेप देंगे जो हमारे फ्रंट पार्ट का होगा। अब देखिए हम गले की चौड़ाई लेंगे। गले की चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और बैक गले की हमने लंबाई रखी है चार इंच। फ्रंट गले को मैं कैनवास पे बनाऊंगी इसीलिए तो ये मैंने बैक गले की बनाया है। इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे और इसमें राउंड शेप दे देंगे। अब देखिए यहाँ से हमें आधा इंच इस तरीके से तिरछा डाउन करना है। अब देखिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं इस तरीके से। अब दोनों पार्ट्स को हम अलग कर लेंगे कट करके। ये हमारा बैक पार्ट है। इस पर गले की चौड़ाई लेंगे साढ़े तीन इंच और गले की लंबाई रखेंगे चार इंच और एक बॉक्स तैयार कर लेंगे। इसमें राउंड शेप दे देंगे। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये हमारा बैक पार्ट है। अब फ्रंट पार्ट में देखिए गले को हम कैनवास पे बनाएंगे, इसलिए जो हमने आधा इंच नीचे डाउन करके आर्म होल बनाया था उसे हम कट कर लेंगे। ये देखिए हमारे बैक और फ्रंट पार्ट कर चुके हैं। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो देखिए ये कपड़ा है हमारा, इसे मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड करके फिर दोबारा फोल्ड किया है। इसकी लंबाई हमारी है स्लीव्स की पंद्रह, उसमें एक इंच मिलाएंगे यानी सोलह इंच। सोलह इंच इसकी लंबाई रखेंगे हम और इसको कट कर लेती हूँ। चौड़ाई मैंने इसकी नौ इंच ली है। अब देखिए यहाँ से तीन इंच पे निशान लगाएंगे और स्लीव्स का शेप देंगे। ये देखिए इस तरीके से बाजू की जो फिटिंग है, फिटिंग में दो इंच का मार्जिन प्लस करके हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे और स्केल से उसे इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
ये देखिए यहाँ पे हम छोटा सा कट का निशान लगा लेते हैं। अब हम इस तरीके से स्लीव्स को खोल देंगे और आधा इंच नीचे से डाउन करके कटिंग करेंगे। ये देखिए हमारी स्लीव्स कट चुकी है। अब नीचे का घेर की तैयार करेंगे। तो ये देखिए मेरा डबल कपड़ा है। जो घेर की लंबाई है उसे मैंने, जो हमारी पूरी लेंथ होती है कुर्ती की, उसमें से हमने पंद्रह इंच माइनस करके ली है। तो इसकी बत्तीस है और दो इंच हम इसमें प्लस मार्जिन का करेंगे। ये देखिए मैंने इस तरीके से ये डबल डबल कपड़े रखा है। ये हमारा घेर है। तो ठीक है, हमारी सारी कटिंग हो चुकी है। तो अब हम सिलाई करेंगे। तो देखिए पहले मैं फ्रंट गला की तैयारी करूँगी। तो ये हमारा कैनवास है, इसे इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है और गले की चौड़ाई लेनी है। गले की चौड़ाई हमारी थी साढ़े तीन इंच और आगे की गले की लंबाई मैंने सात इंच रखी है, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे। इसमें आप कोई भी शेप बना सकते हैं। ये देखिए अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसे हम दूसरे कपड़े पर इस तरीके से रखकर अटैच कर लेंगे। आप चाहे तो प्रेस से भी चिपका सकते हैं और आधा इंच का मार्जिन छोड़कर हम इसे कट कर लेंगे। अब इस पट्टी को हम अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। ये देखिए हमारा गला तैयार है। अब हम देखिए कट के काट के यहाँ से लेवल कर लेंगे। अब इसे फोल्ड करके इसके बीच सेंटर में छोटा सा कट का निशान लगा लेंगे। ऐसे ही हमें कुर्ती के ऊपर फ्रंट पार्ट में करना है। छोटा सा कट का निशान लगा लेंगे। अब इसे कपड़े को हम सीधा रखना है हमें और इसके ऊपर इस गले को इस तरीके से रखकर पिनअप कर लेना है, जिससे सिलने में कोई दिक्कत ना हो। अब देखिए जो गला बनाया है ना उस पर हमें सिलाई करनी है। ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है। सिलाई से हमें आधा इंच की दूरी से कट करना है। अब इसमें हम छोटे-छोटे कट के निशान लगा लेंगे जिससे हमारे गले में फिनिशिंग आए। इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और किनारी पे सिलाई कर लेंगे।
ये देखिए हमारा फ्रंट गला तैयार हो चुका है। अब हम बैक के गला बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से कपड़ा लेना है, उसे डबल फोल्ड करना है। जो हमने गला कटिंग किया था उसे इसके ऊपर इस तरीके से रखकर ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए, और इसकी एक इंच दूरी से हमें इसे कपड़े को कट कर लेना है। ये देखिए अब इसको थोड़ा-थोड़ा हम फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। और जो हमने गला ड्रॉ किया था उसे हम कट कर लेंगे इस तरीके से। अब जो हमारा गला है इसके ऊपर इसे रखना है इस तरीके से और सिलाई करनी है। अब देखिए इसमें हम छोटे-छोटे कट के निशान लगा देंगे। इसे अंदर फोल्ड नहीं करेंगे, फोल्ड हम बाद में करेंगे, पहले शोल्डर जॉइंट करेंगे। तो देखिए हम फ्रंट पार्ट को लेंगे पहले और इसे देखिए इसके ऊपर इस तरीके से उल्टा रखना है। ये पट्टी को हमें इस तरीके से उठाकर इसके बीच में हमें शोल्डर को रखना है इस तरीके से, फिर पट्टी को फोल्ड कर देना है और उस पर हमें शोल्डर पर डबल सिलाई करनी है। सेम दूसरी साइड भी इसी तरीके से करना है। पट्टी के बीच में हमें रखना है, फिर पट्टी को ऊपर से फोल्ड करके डबल सिलाई कर लेनी है। ये देखिए हमारे शोल्डर अटैच हो चुके हैं। अब हम इसे सीधा, सीधा करेंगे। देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारा शोल्डर अटैच हुआ है। अब देखिए इस पर हम किनारे पे सिलाई करेंगे। ये देखिए मैंने पूरे गले पर सिलाई कर ली है। ये हमारा ऊपर का पार्ट तैयार है। अब हम इसमें स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो देखिए ये स्लीव्स है, इसे नीचे की तरफ से हमें फोल्ड कर लेना है दोनों में। देखिए इस तरीके से फोल्ड करके इसकी किनारे पर सिलाई करनी है।
अब देखिए ये हमारा जो ज़्यादा कटा हुआ है इसे हमें फ्रंट पार्ट में सिलना है। तो किस तरीके से देखिए ये हमारा है शोल्डर, इसे हम इस तरीके से अटैच करेंगे। ये हमारे फ्रंट में ज़्यादा कटिंग वाला फ्रंट में आएगा तो इसे हम बीच सेंटर से अटैच करेंगे। आधा इंच का मार्जिन लेकर पहले हाफ सिलाई करनी है। दूसरे साइड भी हमें आधा इंच का मार्जिन लेकर सिलाई करनी है। अब हम पूरे स्लीव्स पर डबल सिलाई कर लेंगे। इसी तरीके से हमें दूसरी स्लीव्स भी अटैच करनी है। ये देखिए हमने देखिए दोनों स्लीव्स अटैच कर लिए। अब नीचे का हम घेर तैयार करेंगे। तो ये देखिए कपड़ा है, हम दोनों तरफ से साइड में से इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें दोनों साइड सिलाई करके फोल्ड करना है। दूसरे पार्ट में भी हमें इसी तरीके से सेम फोल्ड करके रखना है। ये देखिए मैंने दोनों साइड फोल्ड कर दिया है। अब हम ऊपर का पार्ट लेंगे इस तरीके से। दो इंच हमारा जो फिटिंग का था उस मार्जिन को छोड़कर हमें इसे रखना है इसके ऊपर। ये देखिए इस तरीके से यहाँ से हमें इस तरीके से रखना है और आधा इंच का मार्जिन लेकर सिलाई करते जाना है और चुन्नटें लेते जाना है। सेम दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से अटैच करने हैं। ये देखिए यहाँ से भी दो इंच का मार्जिन छोड़ना है हमें फिटिंग का।
ये देखिए हमने अटैच कर लिया है। इसी तरीके से सेम हमें दूसरे साइड भी अटैच कर लेना है। अब देखिए मैंने अटैच कर लिया, यहाँ से हम फिटिंग कर लेंगे। दो इंच मार्जिन का जो हमने लिया था उसे निशान को इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे दोनों साइड। और हम बाजू की फिटिंग है उसका भी निशान लगा लेंगे यहाँ से। और इस निशान से इस निशान को इस तरीके से मिला देंगे। दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से हमें करना है। यहाँ बाजू की फिटिंग पे निशान लगाना है और इसको इस तरीके से इसमें सेम मिला देना है। अब हम जो फिटिंग का निशान लगाया उस पर सिलाई कर लेंगे दोनों साइड। ये देखिए मैंने दोनों साइड सिल लिया है। अब हम नीचे के कपड़े को देखिए इस तरीके से डबल फोल्ड करके सीधी सिलाई करेंगे। दोनों तरफ से हमने फोल्ड कर लिया है। ये देखिए हमारी कुर्ती का फाइनल लुक। आई होप आपको सब समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you watching my video.